पंच्पूला के सिक्टर एक P.W.D. रेस्ट हाउस में आज खरीब कल्यान समेलन का आयोजन क्या गया जिसमें हर्याना विधान सभा के अधिक्षि, क्यांचन्द गुपता और अमबाला लोक सभा सांसद रतनलाल कटारिया ने इस करिकर्म की अधिक्षिता की इस करिकर्म में पंच्पूला के उपायुकत महावीर कोशिक और पंच्पूला की मेर कुल्भूशन गोयल सहित अन्नेवी भागो के अधिकारी मौजूत रही मुझे जब से लोगडन लगाए तो असे बहुत फादा हुए अब इतना सहार हो गया और मुझे 40 किलो राषन मिलता है चार बंदेवर अच्छी होजना बहुत फादा हुए मैं पिछे भिहार से रहने वाला हूँ मैं पाथ प्छूला अभेपूर रता हूं प्यासमिला है इसे परधानमंत्री के योजना से मेरे को बहुत लब होगा जब से हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री निरेंदर मोदी जी ने देश की बागडोर अपने हाथ में ली है उनका स्वपन रहा है कि जो देश के अंदर सबसे गरीब व्यक्ति है जो पंक्ति में अंतिम स्थान पर कड़ा हुव व्यक्ति है उस व्यक्ति को सहारा दिया जाए उसकी सहायता की जाए और उसी को लेकर के बहुत सारी योजनाएं जो शुरू की गई है आज तेरा योजनाओं के बारे में जो हमने देखा किस परकार से गरीबों की सहायता के लिए चाहे वो उजला योजना है चाहे गरीब लोगों के मकानों को लेकर के है चाहे गरीबों के लिए अन्न की योजना है गरीबों के लिए और सारी योजना है जो तेरा योजना है उनको यहां पर दिखाया गया और मैंने जो महसूस किया है उन मैंने कहा भी है कि जो आदरनीय परदानमंत्री और आदरनीय मुख्यमंत्री जी चाहते हैं कि गरीब आदमी की सहायता हो उसके अंदर कहीं न कहीं अधिकारियों की तरफ से लापरवाही बढ़ती जाती है जो सुचना हैं जो समाचार जो जानकारी गरीब लोगों को जो उस योजना के पात्र है वो कई बार नहीं मिलती है अगर उनको उस योजना के बारे में जानकारी नहीं होगी तो उसका फाइदा नहीं उठास है तो मैंने विशे साक्रा किया अधिकारियों से कि इन सबी योजनाओं की जानकारी उन सब ग्रीब लोगों को मिले जो इसके पात्र है और जो भी अधिकारी जिसंगोब जाँ जहां जहां पर भी जिस योजना को लगू करने के लिए जिम्मेवार है वहाँ पर ये विशेष प्रबंद होना चाहिए कि जो पात्र है उसको बार बार कारेले के चक्र ना लगाने पड़े है एक ही बार के अंदर उसको जानकारी मिल जाए कि कौन कौन से डॉकुमेंट्स रिक्वाइड है और वो डॉकुमेंट्स एक बार जमा होने के पश्चाथ जो सिवा का अधिकार नियम के अतहद करता हूं कि तभी जो प्रतान मंत्री जी की और मुख्य मंत्री जी की इच्छा है गरीब लोगों की सहायता करने की गरीब लोगों का जीवनस्तर उचा करने की वो इच्छा पुर्ण हो से कल भारत माता के लाल जन नायक नेंदर मोदी जी का परधान मंत्री के रूम में आठवर्स का कारेकाल पुरा हुआ था और आज में हिमाचल प्रदेश के अंदर जन कल्यांकारी योजनाओं पर जो आज तक के बेनिफिश्री रहें उसके उपर आज प्रकाश डाल रहे हैं कि किस तरह से उन्होंने आठवर्स के अंदर उनकी जो भी योजना थी उसका द्रवाजा गरीब के घर जाकर खुला चहे वो सोचाल्या की योजना थी स्वच्टा अभ्यान को लेकर चहे वो नल से जल की योजना है चहे वो नौ करोड बीस लाक महिलाओं को लपीजी किनेक्शन देने की बात है चहे वो देश में 3 क्रोड लोगों को मकान का स्वामितव देने की बात है चहे 45 क्रोड लोगों से उपर जंधन के खाते खोलने की बात है चहे मुद्रा योजना की बात है और आतम निर्भर भारत योजना के अंतरकत चाहे अपने देश को सेनाओं के मान और मरियादा के लिए आतम निर्फर बनाने के लिए जो मेकिन इंडिया का कारेकरम चला है और जिसके अंतरगत हम बड़े से बड़ा हथियार भी अपने देश में बनाने लगे हैं और किस तरह से डीजिटल करांती के माध्यम से हम सारे भारतवर्स के अंदर एक करांती ला रहे हैं उन सब योजनाओं के उपर आज बाचीत हो रही है और आज जिस प्रकार से करोना काल के समय में परधान मंत्री जी ने हिंदुस्तान के अंदर 80 क्रोण लोगों को जो है वो की व्यवस्ता की आज सारे वीश्व के अंदर उसकी इस रहाना हो रही है अभी चार पांस ऐन पहले जापाँ के अंदर जो है पास करके स्वागत किया गया कि भारत में जिस प्रकार से कोविड हैंडलिंग किया है जिस प्रकार से 80 क्रोड लोगों को तीनों समय का भोजन उपलब्द कराया है और उनके इन प्रयासों की जो सरहना है वो डबल्यू हो ने की है यूएनों ने की है इंटरनेशनल मोनेटरी फंड ने की है तो संसार की सभी संस्थाएं चैया वो यूनी से वो मोदी जी के हर कदम की सरहना कर रही है कि किस प्रकार से उन्होंने भारत वर्ष के अंदर लोगों को ग्रीबी रेखा से उपर उठाने की कोशिस की तो उनका ये प्रयतन सरहनी है घोर्तलभै कि इस मौके पर जीला की नाभार्थियों ने बताया कि केंद सरकार्थवारा दिये जाने वाली सभी सुविधाएं उन्हें मिल रही है और उन सुविधाओं के मिलने से उनका जीवन सरल हुआ है